दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी इन्फॉर्मेशन के बारे में बता रहे हैं जिसे आप पहले ध्यान से सुनें और फिर उसे अपने सभी मित्रों और परिवार के साथ शेयर करें, क्योंकि तभी आप किसी का जीवन बचा पाओगे। दरअसल हाल ही में एक छोटा बच्चा इसलिए मर गया क्योंकि डॉक्टर्स को उसके दिमाग में चींटियां ही चींटियां मिली, और ऐसा तभी हो सकता है जब या तो बच्चा कुछ मीठा खाकर सो गया हो या फिर उसके सोते वक्त उसके साथ कोई मीठी चीज़ रखी गई हो। ऐसे में चींटियां उसके पास पहुंच गई और उसके कान के थ्रू दिमाग तक पहुंच गई। जब बच्चा सोकर उठा तब उसको इस बात का पता तक नहीं था कि उसके दिमाग में चींटियां घुस गई हैं। बस उसे लगातार अपने चेहरे में खुजलाहट हो रही थी। ऐसे में उसकी माँ बच्चे को तुरंत डॉक्टर के पास ले गई, पर डॉक्टर को भी पहले कुछ भी समझ नहीं आया। ऐसे में डॉक्टर ने एक्सरे कराने की सलाह दी, जिसमें इस चौंका देने वाली घटना का पता चला। डॉक्टर्स ने जीवित चींटियों को उस बच्चे की खोपड़ी पर रेंगते हुए देखा। ऐसे में डॉक्टर्स उसका ऑपरेशन तक नहीं कर पाए क्योंकि चींटियां लगातार अपनी जगह बदल रही थी। इसका अंजाम ये हुआ कि बच्चे की जान चली गई। इसलिए ध्यान रहे कि खाते वक्त कोई भी चीज़ बिस्तर पर ना छोड़े, खास तौर से मिठाइयाँ, क्योंकि मीठी चीज़ें चींटियों को अट्रैक्ट करती है। अगर आप ऐसा करती हैं तो आप खुद चींटियों को अपने सोते हुए बच्चों के पास आने का इनविटेशन दे रही हैं। ठीक ऐसी एक घटना ताइवान के हॉस्पिटल में भी हुई, जहां एक व्यक्ति एडमिट था। नर्सों ने उसे पहले ही वार्न कर दिया था कि हॉस्पिटल में चींटियों की समस्या है, इसलिए अपने बेड पर कोई भी मीठी चीज़ ना रखे। लेकिन उसने नर्सों की सलाह नहीं मानी और वो चींटियों का शिकार बन गया। उसके परिवार वालों ने बताया कि वह लगातार सिर दर्द की शिकायत करता था और अंत में मर गया। जब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई तो उसके सिर में जिंदा चींटियों का समूह पाया गया, जो कि उसके दिमाग के एक हिस्से को खा रही थी। तो दोस्तों, ज़रूरी है कि आप भी खुद को और अपने बच्चों को सुरक्षित रखें और बिस्तर पर कोई भी खाने की चीज़ ना छोड़ें, वरना आपका जीवन भी खतरे में पड़ सकता है। आपसे निवेदन है कि आप इस वीडियो को अपने हर व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप और बाकी सभी सोशल नेटवर्किंग साइट्स पर भी शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में जान सकें। साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।